अगर आपके हेयर दिन ब दिन सफ़ेद होते जा रहे हैं और बहुत सारी चीज़ें, चाहे वो ब्रांडेड हो, नॉन ब्रांडेड हो या फिर डीआईवाई रेमेडीज़ हो, ये सब ट्राई करने के बाद भी आपके सफ़ेद बाल काले नहीं हो रहे हैं और उसके बावजूद अगर काले हो भी जाए तो ज़्यादा दिन तक टिके हुए नहीं रहते हैं या फिर आपके वाइट हेयर पर रंग चढ़ते ही नहीं है, तो आपके लिए है ये वीडियो। हे गाइस, मैं हूँ सोनाली और मैं आज इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि किस तरह से बहुत ही कम बजट में और कम समय में आप अपनी वाइट हेयर को 100% कवरेज दे सकते हैं। इस वीडियो को लाइक करते हुए मेरे साथ वीडियो में आगे बढ़िए और वीडियो को बिना स्किप करते हुए पूरा वीडियो देखिए। सो गाइस, ये है वो प्रोडक्ट जो आपकी वाइट हेयर को हाई कवरेज देती है। ये है Nisha cream hair colour no ammonia और इसकी शेड नंबर है natural black 1.00। ये है cream royal ultra soft deep shining hair colour conditioning with natural herbs, 100% grey coverage with sunflower, avocado oil and henna extracts, rich bright and long lasting hair colour. क्योंकि ये एक हेयर कलर है तो इसमें थोड़ा बहुत केमिकल भी मौजूद है और केमिकल के बगैर इस दुनिया में कोई भी प्रोडक्ट नहीं बनता है, 100% हर्बल नहीं बनता है। क्योंकि जो भी ब्रांड दावा करता है कि उनकी चीज़ 100% हर्बल है तो उसको प्रिजर्व करने के लिए ज़रूर वो केमिकल का यूज़ करती है। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए मैं ये बताना चाहूँगी कि अगर आप ये हेयर कलर पहली बार के लिए यूज़ कर रहे हो तो इसको अपनी हेयर पर यूज़ करने से पहले एक पैच टेस्ट ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि अगर आपको इसमें मौजूद किसी भी चीज़ से एलर्जी हो तो उसका पता पहले ही चल जाए। तो गाइज़, इसमें जो यूसेज इंस्ट्रक्शंस है उसको तस्वीर के द्वारा दिखाया गया है, जिससे कि आसानी से आपको समझ में आए और उसका इफेक्ट भी नीचे दिखाया गया है। और साथ ही साथ ना इसमें क्या-क्या मिलने वाला है आपको वो भी मैं अभी दिखा रही हूँ। तो गाइस, इसमें ये देखिए, ये है एक निशा कलर एंड एंड एक है निशा डेवलपर और इसके साथ एक लीफलेट भी मिलता है जिसमें कि इन सारी प्रोडक्ट के बारे में अच्छी तरह से क्या-क्या वगैरह दी हुई है इसमें, उन सब के बारे में अच्छी तरह से यहाँ पर लिखा हुआ होता है। कि जो कलरेंट है वो 20 ग्राम का है और जो डेवलपर है वो 20 एम एल का है। तो मैं थोड़ा सा कलरेंट ले रही हूँ, थोड़ा सा ही यहाँ पर यूज़ करूँगी, लगभग आधा, क्योंकि इतनी ज़्यादा की मुझे ज़रूरत है नहीं। और अभी मैं इसमें मिक्स कर रही हूँ हाफ क्वांटिटी डेवलपर। तो अभी इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है। मिक्सिंग करते वक्त थोड़ा सा वक्त लेकर मिक्सिंग कीजिए ताकि ये मिक्सचर जो है बहुत अच्छा बने, इसमें कोई लंग्स ना रह जाए और एप्लीकेशन करने में भी आसानी हो। बाय the way, मैं इसका एमआरपी बताना तो भूल ही गई थी। इसका एमआरपी है ओनली थर्टी रुपीज़।
गाइस मेरे वाइट हेयर तो है नहीं, लेकिन किस तरीके से यूज़ करना है ये दिखाने के लिए अप्लाई करना ज़रूरी है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा वैसलीन ले रही हूँ। तो जो ये वाला स्किन साइड है हेयर के पास, वहाँ पर मैं वैसलीन को अप्लाई कर रही हूँ। और जब भी आप हेयर कलर यूज़ करना तो इस स्टेप को ज़रूर फॉलो कीजिए, इससे हेयर कलर आपकी स्किन को ख़राब नहीं कर पाएंगे। तो अभी जो है ये हेयर कलर देखिए, इसका कलर थोड़ा सा ट्रांसफॉर्म हो चुका है। तो इसको एक ब्रश की मदद से छोटे-छोटे सेक्शंस में डिवाइड करके हेयर को इस तरीके से लगाना है, जैसे कि मैं लगा रही हूँ। तो मुझे जितना लगाना था मैंने बस लगा लिया है, इससे आगे मैं और यूज़ नहीं करूँगी, क्योंकि आप लोगों को सफ़ेद हेयर पर इसका इफ़ेक्ट कैसा आता है वो भी तो दिखाना है। तो बस अभी जो इतना मैंने अप्लाई कर लिया है, इसको एक क्लॉथ क्लिप की मदद से मैं इस तरीके से फिक्स्ड कर दूँगी। इसको यूज़ करने के बाद थर्टी मिनट तक आपको रखना है, उसके बाद वॉश कर लेना है। तो चलिए आप, आप लोगों को दिखाती हूँ कि वाइट हेयर पर इसका इफेक्ट किस तरीके से आता है। तो ये देखिए मेरे हस्बैंड के जो ये कान के साइड के, अ, हेयर है वो सफ़ेद हो चुके हैं। तो इस पर मैं अभी ये हेयर कलर अप्लाई करूँगी एंड आफ्टर वॉश आपको इसका इफेक्ट दिखेगा। आप देख सकते हो कि कितना मैजिकली ये प्रोडक्ट वाइट हेयर को एक हाई कवरेज देता है। सो गाइस आप लोग अभी देख ही सकते हो कि इस प्रोडक्ट ने अपना कमाल दिखाया है और सफ़ेद हेयर को कितनी अच्छी तरह से black कवरेज दिया है। तो जो भी प्रोडक्ट स्कैल्प पर लगी हुई है वो एक दो दिन में निकल जाएगा, क्योंकि हमारे स्कैल्प से नेचुरल ऑयल निकलता है जो कोई भी चीज़ को ना स्कैल्प पर ज़्यादा दिन तक टिकने नहीं देती है। ये हेयर कलर आपकी हेयर पर डेढ़ से दो महीने तक टिका हुआ रहेगा और उसके बाद आपको इस हेयर कलर को रीअप्लाई करना है। देखिए कोई भी चीज़ परमानेंट सोल्यूशन नहीं दे सकता है आपकी वाइट हेयर को, क्योंकि भगवान ने जो हमें natural black हेयर दिया है वो जब सफ़ेद हो सकता है तो कोई भी मार्केट की चीज़ आपको black हेयर हमेशा के लिए प्रोवाइड नहीं कर सकती है। वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलूंगी और एक नए वीडियो के साथ।